Hello and welcome to Learn with Hema's class. My dear students, आज हम करने वाले हैं स्टैंडर्ड टेंथ का English सब्जेक्ट और उसका थर्ड यूनिट का first poem Night of the Scorpion, जिसे लिखा है निसीम एज़ेकिल ने। बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है। यहाँ पर आ, हम पढ़ेंगे कि किस तरह से सुपरस्टिशन होता है लोगों के मन में, वो एक तरह का सुपरस्टिशन हम यहाँ पे देखेंगे और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि एक मदर का सेल्फलेस लव अपने बच्चों के लिए कैसा होता है। तो ये एक नरेशन है जो पोएट है इसीम नजिकिल ने, ये एक नरेशन लिखा है, एक बेटे, एक बेटा जो है नरेट कर रहा है एक रात के बारे में, जो पुरानी बात है, एक रात की उसे कोई याद आ रही है तो जिसके बारे में वो बता रहा है। और Night of the Scorpion मतलब किस तरह से उनकी मम्मी को, जो भी नरेटर है, पोएट है, जो नरेटर है, उन्होंने बताया है कि उनकी मम्मी को एक स्कॉर्पियन ने डसा था, डंक मारा था, तो वो रात कैसी थी, पूरी रात कैसी निकली उनकी और किस तरह से लोगों का बिहेवियर था इस पूरे इंसिडेंट को लेकर, वो उन्होंने यहाँ पे बड़े के बड़े ही खूबसूरती से बताया है अपने विद ब्यूटीफुल वर्ड्स। ये पूरी पोएम जो है फ्री वर्ड्स में है। इसके answers जो है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप वहां से इसके answers देख सकते हैं। पूरा पोएम तो मैं आपको लाइन बाय लाइन जैसे हमेशा से एक्सप्लेन करती हूँ वैसे ही करूंगी। answers आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मेरी हमेशा से आपको रहती है, वो ये कि यदि आप मेरे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए Learn With Hema को, और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। Night of the Scorpion. तो first stanza, I remember the night my mother was stung by a scorpion. Ten hours of steady rain had driven him to crawl beneath a sack of rice. अब ये नरेटर जो है वो बता रहा है कि मुझे वो रात याद आ रही है कि जिस दिन मेरी मम्मी को एक स्कॉर्पियन ने डंक मारा था, दस घंटे से कंटिन्यूअस रेन हो रही थी बाहर, जिसके वजह से उस स्कॉर्पियन को आ, हमारे घर के अंदर आना पड़ा। शायद वो एक चावल की बोरी के नीचे छुपकर बैठ गया था, है ना। I remember the night my mother was stung by a scorpion, मतलब वो रात याद आ रही है जब मेरी मम्मी को एक स्कॉर्पियन ने डंक डस मारा था। Ten hours of steady rain, यानी दस घंटे नॉन स्टॉप रेन आ रही थी, जिसके वजह से had driven him to crawl beneath, जिसके वजह से ये स्कॉर्पियन जो है सैक ऑफ राइस के नीचे हमारे आके छुप गया। Parting with his poison, flash of diabolic tail in the dark room, he risked the rain again. अब वो आया, उसने मम्मी को डस लिया और फिर पार्टिंग विद the poison, जब उसने डसा, डंक मारा, अपने स्टिंग्स पियर्स किए मम्मी के पैरों में, तो अपने उसने अपना पॉइजन जो है मम्मी के बॉडी में डाला। फ्लैश ऑफ डायबॉलिक टेल, वैसे माना जाता है कि स्कॉर्पियंस जो है उनकी जो टेल है ना वो शाइनिंग है थोड़ी, रात के समय चमकती है। तो जब वो फ्लैश, जब वो डंक मारते हैं ना किसी को, तो उनकी लाइट जो है चमकती है। तो इसीलिए यहाँ पे कहा है parting with the with his poison, यानी जैसे ही जब उसने डंक मारा तब flash of diabolic tail, diabolic is wicked, जो ईविल हम कहते हैं। तो उसका जो ये ईविल टेल है वो फ्लैश मारने लगा था इन द डार्क रूम, क्योंकि रात का समय था, है ना, Night of the Scorpion, तो समय रात का है यहाँ पे, और उस रात के समय इसने डंक मारा है मम्मी को, और जब, जब डंक मारा था तब उसकी टेल चमकी थी। He risk in the rain again, और फिर डंक मार के वो वापस से बारिश में कहीं तो भी जाके चला गया। The peasants came like swarms of flies and buzzed the name of God a hundred times to paralyze the evil one. अब जैसे ही आजू बाजू में सब लोगों को पता चला कि आ, मेरी मम्मी को एक स्कॉर्पियन ने डंक मारा है, तो सभी के सभी आ गए। यहाँ पे देखो एक सिमिली यूज किया गया, the peasants came like swarms of flies, है ना, एकदम मक्खियाँ जो बोलते हैं ना, उसके झुंड में आए, आए, मतलब उतने झुंड में सारे के सारे पेजेंट्स आए, अरे क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बोलते हुए। And buzzed the name of God hundred times, और उन्होंने भगवान का नाम लिया कई बार। Buzzed the name of God a hundred times, यानी कई बार, सौ बार के करीब उन्होंने भगवान का नाम लिया। क्यों लिया? To paralyse the evil one. To paralyse the evil one मतलब जिसने ये काम किया है, स्कॉर्पियन ने जो डंक मारा है, वो नष्ट हो जाए, बर्बाद हो जाए, मतलब उसका बुरा हो जाए। To paralyse the evil one. और क्योंकि डंक मारा गया है तो ये एक सुपरस्टिशन माना जाता है कि अगर कोई भी स्कॉर्पियन ने किसी इंसान को डंक मारा है और वो वहाँ से चला गया डंक मार के, तो जैसे जैसे वो मूव होएगा जानवर, वैसे वैसे वो पॉइजन भी इंसान के शरीर में मूव होएगा। तो इसीलिए ये माना जाता है कि अगर डंक करने के बाद में वो जो स्कॉर्पियन है वो कहीं एक ही जगह पे ठहरा रहे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसके एक ही जगह पे ठहरने से वो पॉइजन भी आगे नहीं बढ़ेगा। तो इसीलिए to paralyse the evil one, तो जो ये जो स्टॉप है ना, पॉइजन जो है मदर के बॉडी में, वो स्टॉप हो जाए, वो आगे ना बढ़े। With candles and with lanterns throwing giant scorpion shadows on the mud-baked walls, they searched for him. He was not found. अब सारे के सारे रात का समय था, पेजेंट्स वगैरह आए हैं, तो सारे के सारे कैंडल्स लेकर आए हैं अपने साथ में। उन सभी ने कैंडल से, कैंडल की रोशनी में देखना चाहा घर में चारों तरफ की कहाँ वो स्कॉर्पियन है, तो उसको मार दें हम सब, ठीक है। तो जब वो कैंडल लेके ऐसे खड़े थे तो कैंडल से उनको स्कॉर्पियन तो नहीं दिखा, लेकिन वो कैंडल्स के वजह से उन सभी की शेडोज जो है वॉल पर आ रही थी। मड बेक्ड वॉल थे, क्योंकि ये झोपड़ा है, मड बेक्ड वॉल से नाम से पता चलता है कि ये एक हट है या कॉटेज है, ठीक है, ये कोई घर नहीं है, सीमेंट ईंट वाला मकान नहीं है जहाँ पे वो लोग रह रहे थे। इट वॉज अ हट और अ कॉटेज, जो मड से बने हुए उनके वॉल्स थे, उस पर ये शेडो आ रहे थे उनके लेंटर्न से। So they searched for him. They कौन है? Peasants. Search for him. Him किसके लिए सर्च किया? स्कॉर्पियन के लिए। But he was not found, लेकिन स्कॉर्पियन नहीं मिला। ये जो लाइन है they searched for him but he was not found, तो सर्च्ड और नॉट फाउंड दोनों ऑपोजिट है, ठीक है।
They click their tongues with every movement that the scorpion made his poison moved in mother's blood, they said. और they click their tongues, click their tongues मतलब उन्होंने उस स्कॉर्पियन को कर्स किया, ठीक है। एंड जैसे जैसे स्कॉर्पियन मूवमेंट करेगा वैसे वैसे वो जो पॉइजन है मदर के बॉडी में वो भी मूव करेगा, उन्होंने कहा, ऐसे इन लोगों ने कहा। ये चीज मैंने आपको अभी ऊपर बताई थी कि डंक मारने के बाद में स्कॉर्पियन जो है अगर वो मूव करेगा, ऐसा सुपरस्टिशन है, ऐसा माना जाता है कि अगर वो मूव करेगा बाहर किधर भी तो वो पॉइजन भी उसके, जिस जिसके शरीर में डंक मारा है उसके शरीर में पॉइजन भी आगे बढ़ेगा। तो वो यही, दे क्लिक देयर टंग्स मतलब वो यही कह रहे थे कि वो जो स्कॉर्पियन है वो जहाँ है वहीं का वहीं रहे, वो मूव ना करे। May he sit still they said, है ना, वो लोग कह रहे हैं कि वो जहाँ पर भी है वो वहीं का वहीं रहे, वो मूव ना करे। May the sins of your previous birth be burned away tonight they said. अब ऊपर से अब क्या बोले, है ना, मदर को एक तो स्कॉर्पियन ने डंक मारा है तो अब क्या बोले तो क्या बोले। तो उन्होंने क्या कहा कि मतलब ऐसे कहते हैं ना कि चलो जो भी तुम्हारे, तुमको जो इतनी तकलीफ हो रही है स्कॉर्पियन के बांटने, काटने से, तो तुम्हारी जो भी पाप है पिछले जन्म के वो धुल रहे हैं तुम्हारे स्कॉर्पियन के डंक को। ये देखो कैसा सुपरस्टिशन है, लोग कह रहे हैं कि तुम्हारे अगर किसी के साथ कुछ बुरा होता है तो वो यही कहते हैं कि चलो तुम्हारे पाप धुल रहे हैं, ठीक है। तो may the sins of your previous birth, तुम्हारे पिछले जन्म के पाप है जो जल रहे हैं यहाँ पे, उस मतलब तुम्हारी जो ये तकलीफ हो रही है तुम्हारे पिछले जन्म के पाप धुल रहे हैं। They said may your suffering decrease the misfortune of your next birth, और तुम्हारे अगले जन्म में तुमको ऐसी कोई तकलीफ ना हो, तुम्हारी तकलीफें कम हो जाए, तो इसलिए अभी से तुम झेल लो सारी तकलीफें। They said may the sum of all evil balance in the unreal world against the sum of good become diminished by your pain. और वो ये भी कह रहे हैं कि दुनिया में जितनी भी बुराई है उन सबको हम अगर बैलेंस करें इस अनरियल वर्ल्ड के अगेंस्ट, जितनी भी अच्छाई है दुनिया में उन सबको अगर हम बैलेंस करें तो तुम्हारी तकलीफें जो है वो कम हो जाए, उसके वजह से तुम्हारी तकलीफें जो है वो कम हो जाए। क्या लिखा है? May the sum of all evil balanced in this unreal world against the sum of good become diminished by your pain. मतलब जितनी भी बुराइयाँ हैं ना, तो टोटल बुराइयाँ, टोटल विकेडनेस वो तुम्हारे पेन से कम हो जाए, हाँ, और, और तुम्हारा अच्छा हो। May the poison purify your flesh of desire, मतलब तुम्हारे जो भी, तुमने लालच वगैरह रखी है वो सब जो बुरी है वो सब इस पॉइजन से तुम्हारा बॉडी जो है पूरा प्योरीफाई हो रहा है, फ्लेश जो पूरा प्योरीफाई हो रहा है, पाप तुम्हारे सारे धुल रहे हैं। And your spirit of ambition they said, और तुम्हारे जो भी एम्बिशंस है वो सब जो मतलब गलत एम्बिशंस है वो सब भी तुम्हारे धुल रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। And they sat around on the floor with my mother in the centre, और वो सारे के सारे पेजेंट्स जो है फ्लोर पे बैठ गए, मम्मी बीच में लेटी हुई थी तकलीफ में, बेहोश पड़ी हुई थी और सारे के सारे पेजेंट्स मम्मी के चारों तरफ़ बैठ गए थे। The peace of understanding on each face और सभी लोग एक दूसरे को समझ रहे थे कि बस अभी हमें इस प्रार्थना करनी है कि ये या तो ठीक हो जाए। More candles more lanterns more neighbours more insects and the endless rain my mother twisted through and through groaning on a mat अब जैसे जैसे लोगों को पता चलता जा रहा था, वैसे वैसे लोग आ रहे थे। तो मोर कैंडल्स और क्योंकि लोग आ रहे थे, रात का समय था तो और कैंडल्स लेकर आ रहे थे साथ में मोर लैंटर्न्स मोर नेबर्स यानी कि ये repetitive sentence repetitive word use किया है, इसलिए ये फिगर ऑफ़ स्पीच रिपीटेशन है यहाँ पे। More candles more lanterns more neighbours more insects and endless rain और ये सब तो आ ही रहे हैं आसपास के लोग, और रेन भी साथ में भर भर के आ रही है। इंसेक्ट्स भी आते हैं, रात के समय इंसेक्ट भी होते हैं। My mother twisted through and through और मम्मी जो है नीचे ज़मीन पे मेरी लेटी थी तो वो और क्योंकि उनको पेन हो रहा था तो वो दर्द के मारे कराह रही थी ट्विस्टेड है थ्रू एंड थ्रू मतलब कभी इधर, इस तरफ़, कभी उस तरफ़, कभी एक करवट, कभी दूसरे करवट। My father sceptic rationalist trying every curse and blessing अब वो बोलता है कि ऐसे समय में मेरे फादर जो कि स्केप्टिक है रेशनलिस्ट है, यानी कि इन सब बिलीव्स में, इन सब ट्रेडिशनल बिलीव्स में बिल्कुल यकीन नहीं रखते हैं, लेकिन और वो एकदम प्रैक्टिकल आदमी है रेशनलिस्ट है, यानी कि एकदम प्रैक्टिकल आदमी है, जो दिखता है वही सच मानते हैं। अब मेरे फादर ऐसे होने के बावजूद वो भी trying every curse and blessing वो भी आ, मतलब ट्राई कर रहे हैं कि चाहे किसी ब्लेसिंग से मेरी बीवी ठीक हो जाए मेरी वाइफ ठीक हो जाए या फिर कोई कर्स जो है उसके ऊपर वो इस पॉइजन से निकल जाए। वो मेरे फादर जो एक प्रैक्टिकल इंसान थे वो भी इस समय में ये सुपरस्टिशियंस बन गए हैं। Powder mixture herb and hybrid मतलब ये सभी मिला जुला कर वो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते थे मेडिकेशन में बिलीव करते थे लेकिन अब जो ऐसी हालत हो गई है तो अब वो जो उनको लोग कह रहे हैं वो वैसा करने को तैयार है। पाउडर दे रहे हैं मिक्सचर है हर्ब है हाइब्रिड है, जो भी वो कह रहे हैं लोग वैसा वो कर रहे हैं। He even poured a little paraffin upon the bitten toe and put a match to it paraffin यानी वैक्स तो उन्होंने क्या किया मेरे फादर ने एक पैराफिन को भी, जहाँ पर टो पे जहाँ काटा है, डंक मारा है, वहाँ पर वो पैराफिन लगा दिया, वैक्स लगा दिया और उसको माचिस से जलाया भी और आग भी लगाया वहाँ पे। I watch the flame feeding on my mother तो मैंने वो देखा आग लगी हुई। जो मदर के टो के ऊपर वहाँ पे जहाँ वैक्स लगाया गया, वहाँ आग जल रही थी। तो I saw that thing watch the flame feeding on my mother ये पर्सोनिफिकेशन है ये लाइन जो है। I watch the flame feeding on my mother ये फीडिंग जो है ह्यूमन फीडिंग मतलब ह्यूमन एक्शन होता है फ़ीड करना। इंसानों का एक्शन होता है। तो I watch the flame feeding on my mother but यहाँ पे फ्लेम को कहा गया है फीडिंग राइट तो फ्लेम तो एक एब्स्ट्रैक्ट uh, चीज़ है इनएनिमेट चीज़ है।
I watch the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation. Holy man कौन है? फादर के लिए यूज किया गया है। I watched the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation. तो मतलब मैंने अपने फादर को, जो कि कभी, अ, इतना, अ, बिलीफ में, बिलीव नहीं करते थे, इन ट्रेडिशंस में, राइट्स रिलीजियस में बिलीव नहीं करते थे, एक प्रैक्टिकल आदमी थे, लेकिन आज वो ये सब परफॉर्म कर रहे हैं, सारे राइट्स परफॉर्म कर रहे हैं ताकि ये जो पॉइजन का असर है वो सब कम हो जाए उनके मंत्रों से, इनकैंटेशन मंत्र से। After twenty hours it lost its sting. और बीस घंटों के बाद में, कितने घंटों के बाद में? Twenty hours it lost its sting, मतलब उसका पॉइजन का असर जो है वो कम हो गया। My mother only said thank God the scorpion picked on me and spared my children. मेरी मम्मी ने तो सिर्फ इतना ही कहा कि हे भगवान तुम्हारा लाख लाख शुक्र है कि स्कॉर्पियन ने मुझे डंक मारा है, मेरे बच्चों को नहीं। यानी कि वो इतनी हालत में थी, अ, बे-, बीस घंटे तक तकलीफ में थी, फिर भी जब होश आया दूसरे रात को तो उसके मुँह से, म-, मदर के मुँह से सिर्फ यही निकला, भगवान का शुक्रिया अदा किया कि इसने मुझे डंक मारा है स्कॉर्पियन ने और मेरे बच्चों को नहीं। यानी कि एक मदर अपने बच्चों को कभी भी तकलीफ में नहीं देख सकती है। तो ये इस चा-, चैप्टर का पूरा सार है यहाँ पे। अब मैं आपको इसके फिगर्स ऑफ स्पीच बता देती हूँ फटाफट, स्टार्टिंग से लेके। This poem is completely in free verse, okay. तो यहाँ पे है, आ, सबसे पहला है my mother, right. I remember the night my mother. तो ये एलिट्रेशन हो गया। जब आपको पता है कि जब लेटर्स रिपीट होते हैं तो वो एलिट्रेशन होते हैं, तो ये पूरे पोएम में आपको बहुत बार एलिट्रेशन दिखेंगे, एलिट्रेशन बहुत जगहों पे दिखेंगे। Stung by a scorpion, stung scorpion, S S, ये भी एलिट्रेशन हो गया। Of steady rain had driven him, है ना, had and him to crawl beneath a sack of rice, ये कुछ नहीं है। Um, the peasants came like swarms of flies, ये आपका सिमिली है, लाइक वर्ड यूज हुआ है, पीजेंट्स को स्वार्म्स ऑफ फ्लाइज की तरह, uh, डायरेक्टली कंपेयर किया गया है। Okay, and buzzed the name of a god hundred times, यहाँ पे बज्ड ये जो वर्ड है बज्ड, ये एक साउंड वर्ड है, इसीलिए ये जो सेंटेंस है ये हमारा ऑनोमेटोपोइया है। Okay, and, uh, with the candles and with lanterns, यहाँ पे विथ और विथ रिपीट हो रहा है तो रिपीटिशन हो गया। थ्रोइंग जायंट स्कॉर्पियन शेडोज, तो स्कॉर्पियन शेडोज एस एस, ये एलिट्रेशन हो गया है। On the mud baked walls, they search for him, he was not found. तो सर्च्ड और नॉट फाउंड ये ऑपोजिट वर्ड हो गया। Okay, search for him and he was not found, opposite ideas हो गया है यहाँ पे। दे क्लिक्ड देयर टंग्स, यहाँ पे क्लिक्ड वर्ड जो यूज हुआ है, क्लिक्ड मीन्स ये भी ऑनोमेटोपोया है, ऑनोमेटोपोइटिक वर्ड है, यानी कि ये लाइन जो है दे क्लिक्ड देयर टंग्स ये ऑनोमेटोपोया है। With every movement that the scorpion made his poison moved in mother's blood they said. तो ये आपका वापस से एलिट्रेशन आ जाता है क्योंकि यहाँ पे एम जो है रिपीट हो रहा है, लेटर एम जो है रिपीट हो रहा है। May he sit still they said, तो ये सिट स्टिल एस एस ये वापस एलिट्रेशन आ गया है।
May the sins of your previous birth be burned away, be burned away, मतलब ये जो आपका एलिट्रेशन आ गया है be burned away, may your suffering decrease the misfortunes of your next birth. ये आपका सम ऑफ ऑल एविल से लेके सम ऑफ गुड, एविल और गुड, ये एंटीथेसिस हो गया, दो ऑपोजिट चीजें यहाँ पे ऐड हो गई हैं। तो ये may the sum of all evil balanced in this unreal world against the sum of good, ये आपका एंटीथेसिस हो गया line. Become diminished by your pain. May the poison purify your flesh, poison purify, alliteration of desire and your spirit of ambition, they said and they sat around, they और दे, यहाँ पे repetition, on the floor with my mother in the centre, my mother, ये भी आपका alliteration. The peace of understanding on each face. More candles, more lanterns, more neighbours, more insects and the endless rain. अब ये जो मोर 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 यहाँ पे ये यूज किया गया है, ये आपका हो गया है रिपीटिशन, और इसको आप क्लाइमैक्स नहीं, नहीं बोलेंगे, ये रिपीटिशन में ही होगा। My mother twisted through and through, अभी थ्रू एंड थ्रू यहाँ पे यूज हो रहा है और टी एंड टी भी यूज हुआ है, एलिट्रेशन भी बोल सकते हैं, रिपीटिशन भी बोल सकते हैं। Groaning on a mat, groaning यहाँ पे वर्ड जो है ओनोमेटोपोइया है। Again my father sceptic rationalist, sceptic and rationalist एक ही आ, मतलब हम बोल सकते हैं, बट ठीक है इसको हम नहीं लेंगे। Trying every curse and blessing, ये एंटीथेसिस हो गया, कर्स और ब्लेसिंग ऑपोजिट वर्ड्स यहाँ पे हैं। Poured a little paraffin, poured and paraffin, ये भी आपका एक एलिट्रेशन हो गया है। Upon the beaten toe and put a match to it, I watch the flame feeding, flame feeding ये आपका एलिट्रेशन भी है, लेकिन ये मैंने आपको बताया था फ्लेम फीडिंग, ये पर्सोनिफिकेशन में लोगे आप। Okay, I watch the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation. यहाँ पे कुछ नहीं है। After twenty hours it's it lost its its sting, ये कुछ नहीं है। Thank God the scorpion picked on me and spared my children, ये कुछ नहीं है। बाकी एक मेटाफर है और एक पर्सोनिफिकेशन है, बाकी तो ऑलमोस्ट एक एंटीथेसिस, दो एंटीथेसिस मैंने आपको बताए हैं। और ये जो to paralyse the evil one, ये आपका एक मेटाफर है। तो मेटाफर इसलिए है क्योंकि यहाँ पे इविल वन को जो है इनडायरेक्टली कहा गया, स्कॉर्पियन को इनडायरेक्टली इविल कहा गया है, और इविल यानी डेविल, इविल वन यानी डेविल होता है, तो स्कॉर्पियन को इनडायरेक्टली एक डेविल कहा गया है। तो ये मेरा पोएम एक्सप्लेनेशन यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। आ, मैंने आपको इसके जितने भी फिगर्स ऑफ स्पीच है वो यहाँ पे ऑलमोस्ट बता दिए हैं। इसके अलावा भी जो कुछ बच जाता है, जैसे कि इसके जितने workshop है और वार्मिंग अप exercise है, जो ये margin के क्वेश्चन है, वो सब आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहाँ पे देख सकते हैं। और इसका जो एप्रिसिएशन है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर देखिएगा for all the remaining things. आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you.